इस ठंडी के मौसम में पीठा खाने का कुछ अलग मज़ा होता है। ठंडी का मौसम शुरू हो गया है और पीठा बनाना तो बनता है। तो आज मैं आप सभी के साथ दाल का पीठा यानी दाल का भर्रा बनाने आई हूँ, आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। दाल के पीठों को स्टीम करके उसको फ्राई करके खाने पर और दोगुना मज़ा आता है। चलिए पीठा का भरा यानी पीठा दाल वाला बनाने की resipi हम बताते हैं। पहले मैं अढ़ाई सौ ग्राम चने के दाल लूँगी और उसको ओवरनाइट भिंगाऊँगी। उसके साफ धोने के बाद दो तीन पानी से धोने के बाद मिक्सी के जार में डाल लेंगे और उसको एक दो चम्मच पानी डालकर पीस लेंगे और थोड़ा सा दरदरा ही पीसेंगे, ज़्यादा महीन नहीं पीसेंगे क्योंकि दर्रा जो दाल का भर्रा है थोड़ा सा दरदरा ही अच्छा लगता है। और उसका हम मसाला तैयार करेंगे। उसमें हम लेंगे एक बड़ा लहसुन का पोट, उसको छील लेंगे और चार पांच मिर्च है, मरीचा थी मिर्चा और उसमें जीरा हम लेंगे और मरीच लेंगे, मिर्च पाउडर और हल्दी लेंगे और उसको हम मिक्सी के जार में पीस लेंगे और इसको बारीक पीसेंगे और पीसने के बाद हम दाल में मिला लेंगे और उसमें हम नमक डाल देंगे। और उसमें हम धनिया का पत्ता डालेंगे और ये सारे डालने के बाद हम इसको फेंटेंगे, मिलाएंगे। अगर आपको हल्दी थोड़ा सा कम लगे तो और डाल सकते हैं। ज़्यादा तीखा खाते हैं तो ठीक है, नहीं तो मिर्ची अपने हिसाब से कम बेसी कर लीजिएगा। दाल में थोड़ा नमक टनक ही रखिएगा क्योंकि भरने के बाद आटा भी सोख लेता है तो इसे थोड़ा कम पड़ जाता है। आइए हम दाल के भर्रा बनाने के लिए आटा को तैयार करते हैं। आटा को हम चलनी से छान लेंगे। इसको हम मिक्सी में ही पीसे थे, आप मिल में भी पिसवा कर बना सकते हैं। और इसके लिए हम पानी गर्म करेंगे, इसको उबाल लेंगे और पानी को उबालने के बाद हम आटा में डालेंगे। इतना गर्म रहता है कि हाथ से मत डालिएगा, इसको डालिएगा तो उसको कुछ चम्मच या छोलनी से चलाते रहिएगा। और आटा में पानी डालते समय छोलनी से चलाने के बाद इसको थोड़ा सा रेस्ट छोड़ दीजिएगा दो मिनट, क्योंकि हाथ डालिएगा तो जल जाएगा। तो हम इसको चलाते रहिए, थोड़ा सा हल्का माइनर मुलायम होना चाहिए गीला, क्योंकि सानने के बाद यह थोड़ा सा सोख लेता है।
तो इसको इतना गर्म पानी डालिएगा कि ये मुलायम आटा बन सके। ऐसे भी होता है पानी खौलाकर कढ़ाई में और उसके अंदर ही डालकर चाण कर बनाया जाता है। तो हम खौलाकर पानी बनाए हैं। ये बहुत मुलायम आटा हुआ है। और आइए हम बनाते हैं दाल का भर्रा। तो इसको हम लोआ अथी बड़ा बड़ा लोई ले लेंगे और इसको बड़ा सा रोटी जैसा बना लेंगे और इसमें दाल थोड़ा ज़्यादा मात्रा में लगता है। दाल कम मत कीजिएगा क्योंकि ये भर्रा थोड़ा सा बेसी रहता है। इसका मुँह के अंदर थोड़ा सा दबा लीजिएगा कि बाहर दाल न निकले। जो पानी के अंदर डाल कर बनाया जाता है पीठा, उसमें थोड़ा कम लगता है क्योंकि उसका मुँह बंद करना होता है और इसका मुँह खुला रहता है, इसलिए इसमें दाल थोड़ा ज़्यादा लगता है। तो वैसे भी मन है तो बना लीजिएगा, नहीं तो स्टीम करके हम उबाल कर बना रहे हैं। तो ये उबाल उबाल कर हम बना रहे हैं, दिखा रहे हैं आपको उबालने वाला पीठा है। तो आइए हम दिखाते हैं, मेरा सारा पीठा भरा हुआ हो गया है और यहाँ पर हम तसला में पानी खौला लिए हैं। इसमें हम एक चम्मच तेल डाल देंगे। मेरा पानी खौलने ही वाला है। जब खौल जाएगा तो हम इसमें तेल डालकर और सारे पीठा को हम इसके ऊपर चलनी में डाल रखेंगे। चलनी को थोड़ा सा हम ग्रीस कर लेंगे क्योंकि मेरा पीठा सटे नहीं। इसमें तेल या घी रिफाइन कुछ भी से आप ग्रीस कर सकते हैं। और पानी जब खौलने लगे उसके ऊपर ये बैठा लीजिएगा और बैठाने के बाद में एक एक करके पीठा को इसको ऊपर सजा लीजिएगा। ज़्यादा पीठा होगा तो दो बार में होगा और नहीं तो एक बार में हो जाएगा सारे पीठा। मेरा तो ज़्यादा नहीं है, एक के जी आटा का है, एक के जी से कम ही है आटा। इसको हम अच्छी तरह से सजा लेंगे और सजा कर पूरा हो जाएगा तो इसको हम ढक लेंगे। ढकने से क्या होता है कि जो नीचे से भाप आएगा तो बाहर निकलेगा नहीं और बाहर निकलेगा नहीं तो ये सारे अच्छा से उबाल मतलब उबल जाएगा यानी बफा जाएगा, स्टीम अच्छा से हो जाएगा। तो आइए हम सारे रख लिए हैं, हम इसको ढकेंगे। तो एक हम बड़ा सा बर्तन लेकर ढक देंगे जिससे ये पूरा तरह से कवर हो सके। अब इसको हम ढक कर पंद्रह से बीस मिनट तक पहले हम इसको तेज़ आंच पर पकाएंगे। तेज़ थोड़ा ज़्यादा मात्रा में बाफ आ सके और इसको हम तेज़ पकाएंगे और कुछ देरी के बाद थोड़ा मीडियम आंच पर कर देंगे। और देख सकते हैं मेरा पंद्रह मिनट के बाद, बीस मिनट के बाद मेरा पीठा उबाल, उबल गया है, यानी बफा गया है, स्टीम हो गया है। तो देखिए कैसा लगा आप लोग का मेरा पीठा। और इसको ऐसे भी खा सकते हैं और मन है तो इसको कढ़ाई में फ्राई करके भी खा सकते हैं। तो हम फ्राई करके भी आप लोग को दिखा रहे हैं कि फ्राई करने के बाद ये पीठा का कैसा होता है। कितना आदमी पीस छोटा छोटा बनाकर फ्राई करता है, हम दो पीस कर दे रहे हैं, बस दो पीस करके इसको हम फ्राई कर दे रहे हैं। आप अपने मन से खाइएगा, अगर भूंजा पीठा अच्छा लगेगा तो भूंजा खाइएगा और नहीं तो ऐसे ही खाइएगा। ऐसे तो हम लोग मतलब बच जाता है तो भूंज लेते हैं, लेकिन हम आपको अभी दिखा रहे हैं ताज़ा पीठा भूंज कर कि कैसे भूंज कर खाया जाता है। इसमें हम तेल डाल देंगे और तेल डालने के बाद में जीरा, मिर्चाई और पीठा डालकर इसमें हम मिर्च पाउडर डाल देंगे और नमक डाल देंगे और इसमें काला नमक भी डाल दीजिएगा कि इससे जो टेस्ट जो है बहुत अच्छा आए। और इसको फ्राई कीजिएगा, फ्राई कीजिएगा तो लाल लाल क्रिस्पी क्रिस्पी बन जाएगा और खाने में बहुत मज़ा आता है। ठंडा के दिन और पीठा और लिट्टी ये सब तो खाने में आनंद दोगुना हो जाता है। तो इसको भूज कर खाइएगा, उबाल कर खाइएगा, जैसे मन खाइएगा, सब्जी के साथ खाइएगा, चटनी के साथ खाइएगा, ऐसे खाइएगा, जैसे भी खाइएगा, खाने में इतना आनंद आता है कि सारा समोसा इसके आगे फीका पड़ जाता है।